साथियों नमस्कार, और जिसका जितना लंबा नमस्कार उसकी उतनी लंबी कार। मैं Rahul Makrani, motivational speaker, trainer, MLM super coach, और आज मैं एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाला हूं जो अधिकतर लोगों के मन में रहता है कि सर हम क्या करें, कैसे काम करें, Vestige में नए लोग नहीं आ रहे हैं। आज मैं उन सबका इलाज करने वाला हूं जिनके दिमाग में यह लगता है कि नए लोग नहीं आ रहे हैं। हर नए व्यक्ति के मन में एक सवाल होता है कि नए लोग Vestige में नहीं आ रहे हैं, क्या करें। ऐसा नहीं है कि Vestige में न्यू स्पॉन्सरशिप नहीं हो रही है। मैं आपको बताना चाहूंगा, थाईलैंड ट्रिप में लगभग तीन लाख नए लोगों ने Vestige को ज्वाइन किया। वह तीन लाख डिस्ट्रीब्यूटर किसी न किसी की डाउनलाइन बने हैं। हम हिंदुस्तान में रहते हैं, इतने बड़े विशाल देश में अगर हम ये सोचते हैं कि हमें नए लोग नहीं मिल रहे, ये सारा सब गलत है। किसी की ओर एक उंगली उठाने से पहले देखो, तीन उंगलियां स्वयं की ओर इशारा कर रही है। अर्थात आज अपने अंदर झांकना होगा कि आखिर वह कौन सा काम जो आप करना चाहिए था और आप नहीं कर पा रहे हैं। ये वीडियो जो भी देख रहे हैं, मेरे कहने से एक काम कीजिएगा, पांच मिनट के लिए अपनी आंख बंद कीजिए और अपना पहला मल्टी लेवल मार्केटिंग वाला दिन याद कीजिए। आप किसी को नहीं जानते थे उस समय, जब Vestige ऑनलाइन नहीं था, जब Vestige में इतने सारे प्रोडक्ट नहीं थे, जब Vestige इंडिया से बाहर किसी भी कंट्री में नहीं था, जब Vestige में इतने सारे शानदार टूल्स नहीं थे। अभी अभी कंपनी ने एक नया सीएमडी प्रोडक्ट लॉन्च किया है। साथ ही यहां पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि आप Vestige को अगर दो रूप में देखना चाहते हैं, एक पुरानी Vestige, दूसरी नई Vestige. आज हम हर क्षेत्र में बहुत ज्यादा आगे हैं, फिर भी आपको यह लगता है कि Vestige में नए लोग नहीं आ रहे, क्या करें। मैं आपको नए लोगों को लाने का फॉर्मूला बता रहा हूं। पता है आपके पास नए लोग क्यों नहीं आ रहे? वह इसलिए नहीं आ रहे क्योंकि आप अपने कंफर्ट जोन में हैं। यस, बिल्कुल सही सुना आपने। कंफर्ट जोन का मतलब होता है जो भी काम करना आपको अच्छा लगता है वह सभी आपका कंफर्ट जोन है। आपको घर में रहना अच्छा लगता है, घर का खाना अच्छा लगता है, टीवी देखना अच्छा लगता है, दोस्तों के साथ पार्टी करना अच्छा लगता है, नेटफ्लिक्स या किसी पे भी सीरीज देखने का खूब मन करता है, ये सब आपके कंफर्ट जोन है। जब तक आप ये सारे कार्य नहीं बंद कर देंगे, आपको नए लोग नहीं मिलेंगे। तो बताइए, आपका सवाल है सर करना क्या है? आपको अपना कंफर्ट जोन तोड़ने के लिए टूर पर जाना होगा।
नई कॉन्टैक्ट लिस्ट बनाना होगा, न्यू प्रोस्पेक्ट से मिलना होगा, टीम को सेमिनार में लेकर जाना होगा, अच्छी बुक पढ़ना होगा। वह सारे काम हैं जो आपको पसंद नहीं है पर आपको करने पड़ेंगे। ये सारे काम आप नहीं करते क्योंकि आप अपने कंफर्ट जोन में चल रहे हैं। कंफर्ट जोन, कंफर्ट जोन क्या होता है? कंफर्ट जोन तोड़ने का सबसे बड़ा एग्जांपल मैं आज आपको देना चाहूंगा। एक नाम आपने सुना होगा, सुपरस्टार आमिर खान, मिस्टर परफेक्शन भी बोलते हैं उसको, हर काम परफेक्ट चाहिए उनको। और आपको पता है उन्होंने एक मूवी बनाया था दंगल, उस मूवी के बारे में शायद नहीं जानते आप। कंफर्ट जोन शायद अगर आज ये एग्जांपल आपको समझ में आ गया तो समझ में आ जाएगा कंफर्ट जोन क्या है। पता है जब आमिर खान को वो मूवी ऑफर हुई थी उसमें दो पार्ट थे आमिर खान के, एक स्लिम ट्रिम दिखना था, एक में बहुत मोटा अधेड़ उम्र के अंदर लगभग लगभग वजन अस्सी नब्बे किलो होना। मैंने जब इंटरव्यू देखा और मुझे पता चला कि उनके डायरेक्टर ने ऑफर किया कि उनकी बॉडी पर मास्क लगा देंगे, आ, कैमरे की सफाई समय ऐसा दिखा कि एक वजन बढ़ा हुआ है, पर ऐसा नहीं हुआ। आमिर खान ने बोला नहीं, पहले मैं वजन बढ़ाऊंगा, अपना वजन अस्सी नब्बे किलो करूंगा, उस पार्ट को शूट करूंगा और उसके बाद में दोबारा मैं स्लिम होके फिर दोबारा मैं बची हुई मूवी की शूटिंग करूंगा। पता है यहाँ पर सोचने की बात क्या थी? कंफर्ट जोन ये हो सकता था कि पहले उनका वजन कम था, उसके पार्ट की शूटिंग करते। उन्होंने ऐसा नहीं किया, हेलो, ऐसा नहीं किया उन्होंने। उन्होंने क्या किया, पहले वजन बढ़ाया, बढ़े हुए वजन के साथ में शूटिंग किया। जब डायरेक्टर ने पूछा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, अभी आप स्लिम है तो स्लिम वाला हम पार्ट पहले ले लेते, बाद में वजन बढ़ जाएगा, तो आमिर खान का यह जवाब, हाँ अब सबसे ज्यादा जो आपको ध्यान रखना इस, इस चीज को अच्छे से सुन लेना है आपको। आमिर खान ने जवाब दिया कि अगर मैं पहले स्लिम वाला पार्ट कर लूंगा, बाद में मोटा हो जाऊंगा, तो मेरे पास में कोई कारण नहीं बचेगा पतले होने का। पहले मैं मोटे वाला पार्ट कर लेता हूं, उसके बाद में मैं पतला वापस होकर और फिर स्लिम वाला पार्ट करूंगा। साथियों समझना क्या है यार, यहां पर पता है समझना क्या है, जब आमिर खान का वजन बढ़ गया और दोबारा वजन कम करना था, रोजाना आठ से दस घंटे जिम में बिताने थे और डाइट प्रोग्राम करना था। उन्होंने अपना कंफर्ट जोन छोड़ा और उस मूवी ने कंफर्ट जोन छोड़ने के बाद में क्या हो सकता है, अकेले उस मूवी ने आज तक के सबसे बड़े रिकॉर्ड बना दिए। आपको पता है ना, पूरी दुनिया में हिंदी मूवी का सबसे ज्यादा टर्नओवर करने वाली एकमात्र भारतीय कंपनी है तो वो दंगल है। मैं बताना यह चाहता हूं यार, एक थोड़े से बदलाव करके दुनिया की सबसे बड़ी टर्नओवर वाली मूवी अगर बन सकती है दंगल, तो आप Vestige में क्या कर सकते हैं? निकालो ना दिमाग से यार, लोग नहीं मिल रहे। चैंपियन एक बात हमेशा याद रखना, जो जो काम आपको पसंद है वह वह काम आप करोगे तो आपको पैसा नहीं आएगा। जो जो काम आपको पसंद नहीं है, जब वह काम करने लग जाओगे तब आपको पैसा आएगा। आज दोबारा अपने आप के साथ बैठिए, अकेले में बैठिए, याद करो जब अपनी पहली बार एमएलएम का फैसला किया था, वह जोश, जुनून, हिम्मत वापस अपने अंदर लेकर आओ, पूरी ताकत के साथ खड़े हो जाओ और जाकर मिलो हर इंसान से। आप देखोगे कि धड़ाधड़ धड़ाधड़ लोग आपके साथ में, आपकी टीम में ज्वाइन होते जा रहे हैं। Vestige इतना बड़ा नाम और आप पूरी ताकत लगाओगे तो आपके और आपकी टीम के वो सारे सपने जो पूरे नहीं हुए अब पूरे होने का समय आ गया है। दोस्तों, हम हिंदुस्तान में हैं और हिंदुस्तान की आबादी है 140 करोड़। 140 करोड़ की आबादी में आपको जितने लोग चाहिए सब आपके साथ आने को तैयार है। और किसी को अगर ये लगे ना कि मेरे नेटवर्क में लोग नहीं है, मेरे कहने से काम करना, आप अपने नजदीकी किसी स्कूल में उस समय पहुंचना जब छुट्टी होने वाली हो। स्कूल की छुट्टी होने से पांच मिनट पहले जाना, कहीं साइड में खड़े होकर ऐसे हाथ बांध के खड़े रहना, और आप देखेंगे कि जैसे छुट्टी होगी बहुत सारे लड़के और लड़कियां स्कूल से बाहर निकल रहे होंगे। उस समय आप ऐसे खड़े खड़े सोचना, ये सब बड़े होकर किसके नेटवर्क में जाने वाले हैं? यस, आपके नेटवर्क में आने वाले हैं वो सारे लोग जिनको Vestige की जरूरत है, रोजगार की जरूरत है, सपने पूरे करने की जरूरत है। आप अपना कंफर्ट जोन छोड़ दीजिए, वो जरूर आपके साथ में आ जाएंगे। और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरे नए और शानदार वीडियो आप तक पहुंच सके। Wish you well.